यह वीडियो में मैं आपको बताऊंगा tibetan mastiff की दस डेंजरस और रियल फाइट के बारे में। पहले का पार्ट वन आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो मैं आई बटन या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और यह पार्ट टू है। तो fight number six, Tibetan mastiff versus street dog. एक tibetan mastiff अपने ओनर के साथ घूम रहा था और फिर सामने दो स्ट्रीट डॉग आ गए और वो उसको देख के भौंकना स्टार्ट कर दिए। यहाँ tibetan mastiff भी अग्रेसिव हो गया और ओनर उसको संभाल नहीं पा रहा था और उसको वहाँ से ले जाने का ट्राई कर रहा था और ले जाते ले जाते वो बेल्ट टूट गया और tibetan mastiff उन डॉग के सामने आ गया। वो डॉग उसको देख के भौंकने लगे। फिर tibetan mastiff एक डॉग में अटैक कर दिया और उसे काटना स्टार्ट कर दिया। वो दूसरा डॉग दूर हो गया और दूर होके भौंक रहा था सिर्फ। फिर ओनर ने आके अपने डॉग को अलग कर दिया और वो स्ट्रीट डॉग को भी ज़्यादा चोट लगी थी। Fight number seven, Tibetan mastiff versus wolf. एक वुल्फ रास्ता भटक गया था और सिटी में आ गया था और सामने उसे tibetan mastiff दिख गया। वही tibetan mastiff ने भी उस वुल्फ को देख लिया था। वह वुल्फ ये देख के डर गया और वहां से जाने के लिए करने लगा, लेकिन tibetan mastiff उसके सामने आ गया और फिर दोनों की फाइट स्टार्ट हो गई। वह वुल्फ ने tibetan mastiff के गले में अटैक किया, लेकिन tibetan mastiff अपनी पूरी पावर से उसे फेंक दिया और फिर पूरा उसके ऊपर चढ़ गया और जगह जगह काटने लगा। वह वुल्फ कैसे करके अपने आप को छुड़वाया और फिर दूर जाने लगा और tibetan mastiff भी उसके पीछे गया। फिर अगले दिन वह वुल्फ की डेड बॉडी तारों में फंसी मिली और उस tibetan mastiff का कुछ पता नहीं चला। Fight number eight, Tibetan mastiff versus German shepherd versus Kangal dog. इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बीस, हरियाणा। यह फाइट इंडिया की है। एक ओनर अपने ब्रीडिंग हाउस के डॉग्स को दूसरे ब्रीडिंग हाउस में ट्रांसफ़र कर रहा था। वहाँ दस से भी ज़्यादा डॉग थे। तो एक वर्कर ने कंगाल डॉग को पिंजरे से बाहर निकाला। दूसरे वर्कर ने जर्मन शेफर्ड को पिंजरे से निकाल के और वहाँ उसकी चैन पकड़ के खड़ा हो गया। कंगाल डॉग को tibetan mastiff के पिंजरे के बाहर से ले जा रहा था और कंगाल डॉग tibetan mastiff को देख के अग्रेसिव हो गया। वही tibetan mastiff भी अग्रेसिव हो गया और पिंजरा को तोड़ने की ट्राई करने लगा। वो वर्कर जिसने जर्मन शेफर्ड को पकड़ रखा था वह उसे एक हुक से लटका कर चला गया। तब तक tibetan mastiff पिंजरा तोड़ चुका था और फिर कंगाल डॉग और tibetan mastiff की फाइट स्टार्ट हो गई। tibetan mastiff kangal dog के ऊपर चढ़ने का कोशिश करने लगा, लेकिन कंगाल डॉग ने उसे थोड़ा दूर फेंक दिया।
वो टिबेटन मैस्टिफ जाके जर्मन शेफर्ड से टकरा गया और जर्मन शेफर्ड का जो हुक में बंधा हुआ चैन था वह चैन खुल गया। जर्मन शेफर्ड ने टिबेटन मैस्टिफ के ऊपर अटैक कर दिया, लेकिन टिबेटन मैस्टिफ पूरा जर्मन शेफर्ड के ऊपर चढ़ गया और उसे जगह जगह काटना स्टार्ट कर दिया। फिर कंगाल डॉग बीच में आ गया तो टिबेटन मैस्टिफ जर्मन शेफर्ड को छोड़ के जाके कंगाल डॉग के ऊपर अटैक कर दिया। तब तक ओनर ने तीनों डॉग के ऊपर पाइप के पानी से प्रेशर मारना स्टार्ट कर दिया और दस पंद्रह मिनट के बाद यह फाइट रुक गई और तीनों डॉग अलग हो गए। एंड में टिबेटन मैस्टिफ ने ज़्यादा घायल किया था जर्मन शेफर्ड और कंगाल डॉग को। फाइट नंबर नाइन, और अब से थोड़ी डेंजरस फाइट स्टार्ट हो गई है। पांच टिबेटन मैस्टिफ वर्सेस एक लेपर्ड। यह फाइट इंडिया की नहीं है और यह वीडियो झूठ भी हो सकता है क्योंकि मैंने सिर्फ वीडियो देखी है, इससे रिलेटेड कोई भी आर्टिकल अभी तक मेरे को नहीं मिला है। एक पहाड़ी इलाके में पांच टिबेटन मैस्टिफ घूम रहे थे और आसपास कोई इंसान भी नहीं था। फिर वह लेपर्ड बैठा हुआ था। वो टिबेटन मैस्टिफ ने लेपर्ड को देख लिया और उसके पास जाने लगे। लेपर्ड को पता चल गया था कि कोई खतरा होने वाला है, इसलिए वो भी अलर्ट हो गया। फिर वो पांच टिबेटन मैस्टिफ लेपर्ड के सामने आ गए। वो लेपर्ड ने भी पांच टिबेटन मैस्टिफ को देख लिया था। फिर वो पांच टिबेटन मैस्टिफ ने लेपर्ड को घेर लिया और फिर वह लेपर्ड के पास धीरे धीरे जाना स्टार्ट कर दिया। लेपर्ड बस वेट कर रहा था कि वो पांच टिबेटन मैस्टिफ कोई गलती करे और वो उसका फ़ायदा उठा सके। फिर एक टिबेटन मैस्टिफ लेपर्ड के ज़्यादा पास आ गया और लेपर्ड ने उसके गले में अटैक कर दिया और उसको जकड़ लिया। यह चीज़ देख के वो चार टिबेटन मैस्टिफ लेपर्ड पे अटैक कर दिए और काटना स्टार्ट कर दिया, लेकिन वो लेपर्ड उस टिबेटन मैस्टिफ को नहीं छोड़ रहा था और उस लेपर्ड ने उस टिबेटन मैस्टिफ की जान ले ली। लेकिन वो चार टिबेटन मैस्टिफ लगातार अटैक कर रहे थे। फिर वो चार टिबेटन मैस्टिफ लेपर्ड को अच्छे से जगह जगह से काट रहे थे। फिर लेपर्ड दोबारा से टाइम का वेट कर रहा था। फिर लेपर्ड को लगा कि वो चार टिबेटन मैस्टिफ उसे जगह दिए हैं या उसे हल्का सा छोड़ दिए हैं, तो लेपर्ड उसका फ़ायदा उठा के एक और टिबेटन मैस्टिफ के गले में अटैक कर दिया। लेकिन लेपर्ड को चोट लगी थी इसलिए वो जकड़ नहीं पाया और वो टिबेटन मैस्टिफ छूट गया। यह देख के लेपर्ड अपनी पूरी पावर से भाग गया। उसे पता था कि टिबेटन मैस्टिफ की जाइंट बॉडी होती है और वो उसका पीछा नहीं कर पाएंगे। आज की हमारी last fight Tibetan mastiff versus Kangal dog. एक पार्क में कुछ दोस्त फोटो खिंचा रहे थे अपने दोस्त के साथ और वहाँ एक ओनर के पास था टिबेटन मैस्टिफ था।
और एक फ्रेंड जिसके पास कंगाल डॉग था वो थोड़ा लेट आया और दूर से चलते चलते आ रहा था। जैसे ही दोनों डॉग आसपास आए तो एक दूसरे को देख के भौंकना स्टार्ट कर दिया और दोनों ओनर संभाल नहीं पा रहे थे। लेकिन वह दोस्त टिबेटन मैस्टिफ के साथ फ़ोटो खिंचा चुके थे, इसलिए वह बोले कि जाके ये टिबेटन मैस्टिफ को खंबे में बांध दे, तब तक अपन कंगाल डॉग के साथ फ़ोटो खिंचा लेंगे। फिर उस ओनर ने जाके उस टिबेटन मैस्टिफ को बांध दिया। फिर वो लोग कंगाल डॉग के साथ फ़ोटो खिंचाना स्टार्ट कर दिया। वह टिबेटन मैस्टिफ अकेला था और वह चैन को तोड़ने की कोशिश करने लग रहा था। फिर आखिरकार उसने वो चैन तोड़ दी और कंगाल डॉग के सामने आ गया। टिबेटन मैस्टिफ भौंकते हुए कंगाल डॉग के पास आ रहा था और कंगाल डॉग का ओनर उसको वहां से ले जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो उसे संभाल नहीं पा रहा था और फिर कंगाल डॉग उससे छूट गया और फिर दोनों डॉग एक दूसरे के सामने आ गए और दोनों की फाइट स्टार्ट हो गई। टिबेटन मैस्टिफ पूरा कंगाल डॉग के ऊपर चढ़ गया और उसे दबोच लिया और काटना स्टार्ट कर दिया, लेकिन कंगाल डॉग वहां से हट के टिबेटन मैस्टिफ के पीछे टांग में जोर से काट लिया और उसे पकड़ लिया। फिर कंगाल डॉग ने टिबेटन मैस्टिफ के शोल्डर में भी काट लिया और टिबेटन मैस्टिफ ने कंगाल डॉग को दूर करके उसके चेहरे में काट लिया। तब तक ओनर ट्राई कर रहे थे उसे दूर कराने का और दोनों ओनर ने आखिरकार दोनों डॉग को अलग करा दिया और टिबेटन मैस्टिफ का ओनर अपने टिबेटन मैस्टिफ को कार में डाल के वहां से चला गया। एंड में दोनों डॉग ब्रीड को ज़्यादा चोट लगी थी और दोनों डॉग जल्दी रिकवर भी कर गए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना याद से और कमेंट करके बताना कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस डॉग ब्रीड के ऊपर चाहिए। और हाँ, अपने दोस्तों को शेयर करो वीडियो, उन्हें दिखाओ कि डॉग फाइट कैसी कैसी हुई है और किस किस रीज़न से डॉग फाइट हुई है। यह चीज़ आपको मेरे वीडियो में देखने मिल जाएगी। और हाँ, अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना और अपने डॉग का ध्यान रखना और हाँ, घर पर ही रहना। Bye bye.